नमस्कार, मैं विपिन Bansal, Vastu कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज फिर एक नए विषय पर चर्चा करते हैं। आज का विषय है टॉयलेट। जिस घर के नॉर्थ के भाग में टॉयलेट बनी हुई है और यहाँ का फर्श का लेवल ऊंचा नहीं है, तो ऐसे घर में रहने वाला हर एक व्यक्ति मेहनत करता है। हर व्यक्ति अपने दिल से, दिमाग से और शरीर से पूरी मेहनत करता है, काम करना पसंद करता है और अपनी सोच और विचार से अपने परिवार को आगे की ओर ले जाता है। ऐसे घर में रहने वालों को कामयाबी जरूर मिलती है। लेकिन ध्यान रखना है, यदि आपके यहाँ नॉर्थ में यानी जो आपकी टॉयलेट बनी हुई है, इस टॉयलेट का फर्श का लेवल ऊंचा हो जाता है या यहाँ पर रेड कलर आ जाता है या पिंक कलर आ जाता है, तो ऐसे घर में रहने वालों को पैसे आने के साधन कम हो जाते हैं। जो व्यापार करते हैं उस व्यापार में भी दिक्कत आती है। इसलिए ध्यान रखना है, जब भी आप अपने घर के नॉर्थ के भाग में टॉयलेट बनाएं या आपकी टॉयलेट बनी हुई है तो उसमें जो कलर होना चाहिए, या तो ब्लू कलर होना चाहिए या ग्रे कलर होना चाहिए या वाइट कलर होना चाहिए। आपको अपने यहाँ पर नॉर्थ की टॉयलेट में सिर्फ ये कलर करने हैं। आप इन कलर का इस्तेमाल करेंगे तो आपके यहाँ हर व्यक्ति मेहनत करना भी पसंद करेगा और मेहनत करता भी है और उनकी सोच और विचार भी अच्छे रहते हैं। लेकिन ध्यान रखना है, जो आपकी टॉयलेट है उसको बिल्कुल आपने साफ सुथरा रखना है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके यहाँ हर व्यक्ति मेहनत करने के लिए तैयार भी रहेगा और मेहनत भी करेगा और धीरे-धीरे करके वो लोग कामयाब भी हो जाते हैं। सिर्फ आपने अपने यहाँ पर नॉर्थ के भाग में जो टॉयलेट बनानी है तो इन बातों का जरूर ध्यान रखना है। आपकी टॉयलेट बनी हुई है तो भी आप इन बातों का ध्यान रखें। आपको दिक्कत आ रही है, आपके यहाँ कलर दूसरा है, तो जो कलर मैंने आपको बताए हैं ये कलर आप अपने यहाँ पर करेंगे तो मेरा अपना मानना है कि आपके यहाँ रिजल्ट अच्छे जरूर मिलेंगे। इसी के साथ साथ आपको एक बात और ध्यान रखनी है, आपके यहाँ बाथरूम में कोई एग्जॉस्ट है, कोई खिड़की लगी हुई है तो उसको खोलें, वहाँ से हवा और रोशनी का आवागमन होगा तो भी आपके यहाँ अच्छे रिजल्ट जरूर मिलेंगे। वैसे तो हर घर के अंदर टॉयलेट को नीट एंड क्लीन रखा जाता है, लेकिन बहुत सारी जगह ऐसा भी होता है जो फर्श और जो दीवार की टाइल्स होती है उनका जो नीचे का जॉइंट्स होता है उसके अंदर फंगस लग जाती है। आपने उसको भी साफ सुथरा रखना, क्लीन रखना है। यदि आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो आपके यहाँ बहुत अच्छे रिजल्ट जरूर मिलेंगे, आपको कामयाबी जरूर मिलेगी। हर व्यक्ति मेहनत करने के लिए हमेशा तैयार भी रहेगा और मेहनत भी करेगा। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।